मैं तरुण कुमार साहू अग्रसेन ITI Kanker से ट्रेड ITIELECTRICIAN2ND YEARTHEORYPOWER GENERATIONPART-1ONLINE के बारे में आज डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो ट्रेड थ्योरी के इस टॉपिक में पावर जनरेशन में आज का हमारा टॉपिक रहेगा सिलेबस के according conventional and non conventional source of energy and their comparison, मतलब परंपरागत और गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत और उनके बीच अंतर, इसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो आज हम देखेंगे कि शक्ति उत्पादन कैसे करते हैं, मतलब इलेक्ट्रिक पावर जो होता है उसको उत्पादित कैसे किया जाता है। तो इलेक्ट्रिक पावर को जनरेट करने के जनरेशन में, इलेक्ट्रिक पावर जनरेशन में हमको मेन फ्यूल की ज़रूरत पड़ती है, ईंधन की। तो इस ईंधन को दो भागों में बांटा गया है। इलेक्ट्रिक पावर को जनरेट करने के लिए जो ईंधन की ज़रूरत पड़ती है, इस ईंधन को दो भागों में बांटा गया है। एक होता है कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी और एक होता है non conventional source of energy. मतलब ईंधन का जो दो भाग है उसको बोला जाता है, एक को परंपरागत सोर्स, इन परंपरागत स्रोत और दूसरे को बोला जाता है अपरंपरागत सोर्स। ये वास्तव में फ्यूल के कैटेगरी हैं, मतलब फ्यूल जो हम लोग इलेक्ट्रिक जनरेट करते हैं किसी न किसी फ्यूल के माध्यम से इलेक्ट्रिक करंट को जनरेट किया जाता है, शक्ति का उत्पादन किया जाता है। लेकिन इस शक्ति के उत्पादन के लिए हमको फ्यूल की ज़रूरत पड़ती है। तो इस फ्यूल को दो भाग में बांटा गया है, परंपरागत स्रोत के रूप में और अपरंपरागत स्रोत के रूप में। तो आज हम पढ़ेंगे पहला टॉपिक हमारा परंपरागत स्रोत, फिर उसके बाद हम लोग अगले इस टॉपिक में जाएंगे अपरंपरागत स्रोत। तो सबसे पहले देखिए कि परंपरागत सोर्स ऑफ एनर्जी किसको।